Hello friends, hi, I am doctor Amit Gupta, आस्था होम्योपैथिक क्लिनिक सतरिख रोड चिनहट से। आज आप सभी के सामने हम आप सभी को ब्लड के बारे में डिस्कस करेंगे। ब्लड की कमी से होने वाले रोगों के बारे में बताएंगे और ब्लड की कमी से कैसे क्या-क्या रोग हो जाते हैं और किन-किन कारणों से ब्लड की कमी हो जाती है, ब्लड के कंपोजिशंस के बारे में बताएंगे और विभिन्न चीज़ों के बारे में आपको अवगत कराएंगे। सबसे पहले हम ब्लड के बारे में जान लेते हैं कि ब्लड के जो ब्लड का प्रॉपर्टी क्या होता है। ब्लड के प्रॉपर्टी के बारे में अगर हम जानते हैं तो प्रॉपर्टी ऑफ द ब्लड में सबसे पहला फैक्टर आता है कि ब्लड का कलर क्या होता है। आप सब जानते होंगे कि ब्लड का कलर जो होता है वो रेड कलर का होता है, रेड कलर का ब्लड होता है। अगर हम आर्टीरियल ब्लड या फिर की बात करें तो वो जो है रेड कलर का होता है। लेकिन इसी क्रम में अगर हम वीनस ब्लड की बात करते हैं तो वीनस ब्लड जो होता है, जो वेन्स में ब्लड होता है, वो कुछ पर्पल रेड कलर का होता है। किस कलर का? पर्पल रेड कलर का होता है। और आगे हम बैलूम की बात करते हैं, अगर हम ब्लड का बैलूम की बात कर रहे हैं तो ब्लड बैलूम जो होता है एक एडल्ट ह्यूमन में जो है वो कितना होता है? अबाउट फाइव लीटर। फाइव लीटर जो है ब्लड जो है एक सामान्य जो है व्यक्ति के शरीर में पाया जाता है। आगे फिर हम बात करते हैं कि इसके पीएच की बात करते हैं, इसका पीएच कितना होता है। देखिए इसका पीएच स्लाइटली एल्कलाइन होता है जो कि सेवन पॉइंट फोर होता है। इसी क्रम में आगे हम बढ़ते हैं कि स्पेसिफिक ग्रेविटी को देखते हैं कि स्पेसिफिक ग्रेविटी कितना होता है ब्लड का। तो स्पेसिफिक ग्रेविटी आप अगर टोटल ब्लड का देखा जाए तो one point zero five two से लेकर के one point zero six one तक होता है। फिर आगे हम बढ़ते हैं कि कंपोजिशन ऑफ द ब्लड. सबसे पहले इसके बाद हम देखते हैं composition of the blood. Blood के कंपोजिशन क्या-क्या है। ब्लड के कंपोजिशन की बात करते हैं तो ब्लड जो हमारा है, जो ब्लड का सेल्स है वो निम्न एलिमेंट से मिलकर के बना है। वो कौन-कौन से एलिमेंट्स हैं, वो कौन-कौन से तत्व हैं। एक तो रेड ब्लड सेल्स हैं जिसको हम एरिथ्रोसाइट्स बोलते हैं। दूसरा हमारा क्या है, दूसरा हमारा व्हाइट ब्लड सेल्स है जिसको हम क्या बोलते हैं, ल्यूकोसाइट्स बोलते हैं। और इसी क्रम में हम तीसरा जो है उसको हम प्लेटलेट्स बोलते हैं। क्या बोलते हैं तीसरे को? हम प्लेटलेट्स बोलते हैं। ठीक है, आगे फिर हम ब्लड में और आगे आगे फिर हम देखते हैं कि प्लाज्मा क्या होता है। क्या बोलते हैं? प्लाज्मा क्या होता है। देखिए प्लाज्मा जो होता है ये ब्लड के द्वारा फॉर्म होता है और इक्यानवे से बानवे परसेंट प्लाज्मा में क्या होता है, क्या पाया जाता है, वाटर पाया जाता है। और आठ से नाइन परसेंट जो है ब्लड के प्लाज्मा में सॉलिड सब्सटेंसेस पाए जाते हैं। जो सॉलिड सब्सटेंसेस होते हैं वो ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक दोनों फॉर्म में पाए जाते हैं। ऑर्गेनिक एंड इनऑर्गेनिक दोनों फॉर्म में पाए जाते हैं। और हम ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक फॉर्म की जब हम बात करते हैं तो ऑर्गेनिक फॉर्म की ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस क्या-क्या होते हैं, जैसे प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट है, आपका फैट है। इसके बाद प्रोटीन तमाम, अ, प्रोटीन तमाम फॉर्म में पाए जाते हैं। इसके अलावा कुछ एक्सटर्नल, इंटरनल, इंट्रिंसिक फैक्टर्स हैं, ठीक है, और एंजाइम्स है, एंटीबॉडीज़ है, ये सब। और इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस की बात जब हम करते हैं तो इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस में हम क्या देखते हैं कि इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस में जैसे सोडियम है, पोटेशियम है, मैग्नीशियम है, क्लोराइड आयन है, आयरन है, आयोडाइड है और फास्फेट है, कॉपर है, ये सारी चीज़ पाए जाते हैं। इसी के साथ साथ हम देखते हैं कि कुछ गैसेस भी प्लाज्मा में पाए जाते हैं। कौन-कौन से गैसेज वो होते हैं, वो देखिए ऑक्सीजन है और कार्बन डाइऑक्साइड, ये रेस्पिरेटरी गैसेस होते हैं जो कि किस में पाए जाते हैं, ब्लड के प्लाज्मा में पाए जाते हैं। इसी क्रम में हम आगे फिर डिस्कस करते हैं कि आपके ब्लड का क्या कार्य है, ब्लड का कार्य क्या है। फंक्शन ऑफ द ब्लड बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से एक क्वेश्चन अराइज होता है, फंक्शन ऑफ द ब्लड. देखिए ब्लड आपका न्यूट्रिएंट फंक्शन, ब्लड का सबसे पहला फंक्शन है न्यूट्रिएंट फंक्शन। न्यूट्रिएंट मतलब क्या होता है, न्यूट्रिशन देना, पोषण देना। Nutrient substances like the glucose, amino acid, lipid और तमाम, अ, प्रोटीन डेरिवेटिव जो है, अ, चीज़ें जो है एब्जॉर्ब्ड होते हैं ब्लड के द्वारा, ठीक है। और रेस्पिरेटरी फंक्शन, रेस्पिरेटरी फंक्शन को तो आप ब्लड के द्वारा जानते ही होंगे कि ब्लड में, ब्लड में अपने जो है ऑक्सीजन जो है ऑक्सी हीमोग्लोबिन के फॉर्म में डिसॉल्व रहती है और रेस्पिरेटरी फंक्शन में आपके वर्क कर रही। इसी तरीके से एक्सक्रीटरी फंक्शन तीसरा फंक्शन है, जो मेटाबॉलिक वेस्ट प्रोडक्ट्स होते हैं उनको क्या करता है, एक्सक्रीशन के माध्यम से थ्रू द स्किन, किडनी और अदर आर्गन, लीवर के माध्यम से एक्सक्रीट, एक्सक्रीट बॉडी से कर देता है। इसी क्रम में एक फंक्शन और भी है, ट्रांसपोर्ट्स ऑफ द हार्मोन. कुछ हार्मोन्स को भी ब्लड जो है हमारे ट्रांसपोर्ट करता है, ठीक है। और इसके साथ साथ आपको बताएं कि स्टोरेज फंक्शन, स्टोरेज फंक्शन भी है, स्टोरेज फंक्शन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। डिसइंफेक्टिव फंक्शन यानी कि डिफेंसिव मैकेनिज्म को, बॉडी जो हमारी है उसमें जो वाइट ब्लड सेल्स पाए जाते हैं तो वाइट ब्लड सेल्स में क्या होते हैं, न्यूट्रोफिल्स होते हैं, मोनोसि-, मोनोसाइट्स होते हैं, जो कि जिनका नेचर होगा होता है फैगोसाइटोसिस नेचर का। तो फैगोसाइटोसिस नेचर के माध्यम से वो क्या करते हैं कि सेल को भक्षण कर लेते हैं। फैगोसाइटोसिस एक टर्म है जिसको बोलते हैं कि सेल को भक्षण कर लेना, ठीक है। जो भी डेब्रीज होती हैं, सेल डेब्रीज होती हैं, उनको क्या करती हैं, वो भक्षण कर लेती हैं, खा लेती हैं। तो दोस्तों आज आप सभी को हमने जो है एनीमिया के बारे में बताया, एनीमिया के फंक्शन के बारे में बताया, ब्लड की प्रॉपर्टी के बारे में बताया, कंपोजिशन ऑफ द ब्लड के बारे में बताया। अगले टॉपिक में आपको प्लाज्मा और प्लाज्मा प्रोटीन्स के बारे में पूरे अच्छे से डिस्कस करेंगे। धन्यवाद, थैंक यू।